हेलो दोस्तों, तो कैसे आप सब लोग। देखिए, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि bsc agriculture और बी फार्मा जो कोर्स होता है उन दोनों में से आपके लिए बेस्ट कौन सा रहेगा, किसमें सबसे ज़्यादा salary मिलने वाली है आगे जाके, और किस तरह से फ्यूचर में 10 साल बाद सबसे ज़्यादा स्कोप आपको किस फील्ड में देखने मिलेगा। क्योंकि आपको कोई भी करियर डिसाइड करने से पहले उसका फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स देखना ज़रूरी होता है कि आप आज से 20 साल बाद उसको किस तरह से परस्यू कर रहे होंगे और किस तरह से आपकी जॉब लगेगी और आपकी salary पैकेज कितना होगा। तो ये सारे पॉइंट्स आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, दो कोर्सेज़ के लिए, bsc agriculture और बी फार्मा कोर्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, bsc agriculture जो कोर्स है ये बेसिकली उन लोगों के लिए कोर्स बनाया गया है जो लोग बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड है एग्रीकल्चर सेक्टर में। क्योंकि आपको पता है कि जैसे हमारा इंडिया है, इंडिया में मोस्टली जो 60 टू 65% लोग हैं वो आज भी लाइव स्टॉक और एग्रीकल्चर सेक्टर में इन्वॉल्व है, वहीं से अपनी कमाई करते हैं और वहीं से अपना घर चलाते हैं। तो आपको पता है कि इस सेक्टर में बहुत ज़्यादा बूम आने वाला है, बहुत ज़्यादा पैसा आने वाला है, तो ये सेक्टर हमेशा ग्रो करेगा, इसकी कोई लिमिट नहीं है। क्योंकि जब तक आदमी रहेगा, जब तक वो खाएगा, जब तक एग्रीकल्चर होगा, जब तक प्रोडक्शन होगा, तो ये बहुत ज़्यादा बूम होने वाला है। अगर हम बात करें बी फार्मा सेक्टर की, बी फार्मा सेक्टर जो है हमारा, देखिए जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा भी है कि बी फार्मा सेक्टर जो है, बी फार्मा, क्योंकि अभी जैसे अभी आप देख रहे हैं कि कोरोना वायरस का एक नया इन्फेक्शन आया, तो इस टाइम आप देखिए बी फार्मा सेक्टर सबसे ज़्यादा ग्रो कर रहा है। क्योंकि यहाँ पर जो है आप देख लीजिए कि नई नई दवाइयों का जो इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, तो इसके बाद सबसे ज़्यादा रेट होने वाले हैं, वो सबसे ज़्यादा रेट जो होंगे वो दवाइयों के होंगे, और उनके जो डेवलपर्स होंगे जो कि बी फार्मा ग्रेजुएट्स होते हैं, जो बी फार्मा करने के बाद एम फार्मा, एम फार्मा करते हैं और फिर अपनी जो रिसर्च करते हैं उसके बाद ही उनको दवाइयाँ मिलती है। तो हो सकता है कि आपको इसमें करोड़ों रुपए का salary भी मिल जाए, क्योंकि अगर आप इसमें अच्छे से परफॉर्म करते हैं तो आपको कई सारी जो फॉरेन की जो कंपनीज़ है वहाँ पे अभी आपको प्लेसमेंट मिलता है। तो आप, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आपका जिसमें इंटरेस्ट है सबसे पहले आप उधर देखिए कि आपने कभी दवाइयों की तरफ इंटरेस्ट दिया है, कि कभी आपने दवाइयों को उठा के देखा है कि उसका कंपोजिशन क्या है। कभी आपके मन में ऐसा आया है कि मैं ऐसा कुछ जानूं ताकि ये दवाइयाँ कैसे काम करती है, दवाइयों के काम करने का मैकेनिज़्म क्या है। तो ये सब कभी अगर आपकी जानने की इच्छा हुई है तो बिल्कुल आपको बी फार्मा की तरफ जाना चाहिए। और दूसरी बात मैं आपको ये बता दूं कि अगर जो बच्चे लोग जैसे कि रूरल एरिया से आते हैं और जिन्होंने बचपन से खेती बाड़ी देखी है, उनको पता है कि किस तरह से काम होता है खेत में, किस तरह से फसल उगाई जाती है, तो उनको मैं कहूँगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर में जाने में बहुत ज़्यादा स्कोप है। क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर में आप जाते हैं, bsc agriculture आप करेंगे तो उसका जो ड्यूरेशन होता है वो मोस्टली चार साढ़े चार साल का होता है। अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग ड्यूरेशन होता है, इसलिए मैं चार साढ़े चार साल बोल रहा हूँ। इसके बाद आपको जो जॉब लगती है वो डिपेंड करता है कि आपने कौन से कॉलेज से जो है आपकी डिग्री करी है। तो ये सबसे मेन पॉइंट है कि आपको कॉलेज अच्छा चुनना है। कॉलेज अगर आपका अच्छा होगा, गवर्नमेंट कॉलेज होगा, टॉप टेन कॉलेज में से होगा इंडिया के, तो होगा ऐसा हो सकता है कि आपको बहुत अच्छी जॉब लगे और आपको कोई भी बिज़नेस करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आपकी जॉब से इतना अच्छा खासा अमाउंट आ रहा हो। और अगर आपका कोई प्राइवेट कॉलेज भी होता है, इतना अच्छा कॉलेज नहीं है आपका, तो भी आप निराश मत होइए, आपको बहुत सारे जो बिज़नेस के ऑप्शंस मिल जाएंगे उस टाइम पे, क्योंकि आप चार साल में इतना कुछ पढ़ चुके होंगे कि आपके पास इतना सारा बिज़नेस आइडिया होगा कि आप अपने गांव में जाके आराम से कोई भी एक अच्छा बिज़नेस कर सकते हैं और एग्रीकल्चर के थ्रू आप बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ बी फार्मा सेक्टर की, तो बी फार्मा में बिज़नेस करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो है बी फार्मा की जो जॉब्स है, बी फार्मा की जॉब्स बहुत ज़्यादा आपको लग्जरेटिव पैकेज देती है एज़ कंपेयर टू बिज़नेस, क्योंकि बिज़नेस करने में आपको इनिशियली जो है थोड़ा अमाउंट लगता है, थोड़ा पैसा लगता है आपको इनिशियली बिज़नेस स्टार्ट करने में। पर अगर हम बात करें बी एग्रीकल्चर सेक्टर की, तो उसमें थोड़ा कम पैसे में भी आपका बिज़नेस स्टार्ट हो जाता है। और अगर मैं दूसरी बात करूँ कि जो जॉब ऑप्शंस है आपके पास, तो दोनों ही सेक्टर्स में मैं आपको कहूँगा कि अगर आप बी फार्मा करते हैं या फिर आप bsc agriculture करते हैं, दोनों ही सेक्टर में अगर आप मास्टर डिग्री कर लेते हैं, जैसे कि bsc agriculture के बाद आपने एमएससी कर लिया और उसके बाद आपने पीएचडी कर लिया, तो आपको किसी भी कॉलेज में प्रोफेसर बनने की अपॉर्चुनिटी खुल जाती है। आप गवर्नमेंट नौकरी कर सकते हैं एज अ प्रोफेसर, और वो बहुत ही ज़्यादा रेप्यूटेड जॉब होती है। इसके बाद मैं आपको बताऊँ कि बी फार्मा में भी आपका सेम केस है, इसमें भी आप बी फार्मा के बाद एम फार्मा कर सकते हैं, डी फार्मा होता है आप वो भी कर सकते हैं। उसमें डॉक्टर आपके नाम के आगे लगता है कि आपको लोग डॉक्टर डॉक्टर साहब बोलेंगे, तो आप डी फार्मा करके आप डॉक्टर भी बन सकते हैं बिल्कुल। तो देखिए आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस फील्ड में ज़्यादा इंटरेस्ट है। अगर आप उसमें मास्टर डिग्री करते हैं जिस फील्ड में भी आपको इंटरेस्ट है, तो आपकी ऑब्वियसली जो है आपकी salary बढ़ेगी और आपका जो है scope बढ़ जाएगा, आपको जो है ज़्यादा लोग उसमें आपको जॉब देने के लिए राज़ी हो जाएंगे। अब मैं आपसे बात करता हूँ कि बी फार्मा और bsc agriculture में जॉब अपॉर्चुनिटी कहाँ कहाँ पे मिलती है। तो देखिए हमने जो है कुछ कंपाइल कंपाइलेशन करा है कि बीएससी जो bsc agriculture के जो ग्रेजुएट्स होते हैं वो अगर एमबीए कर लेते हैं, अगर आपने bsc agriculture के बाद एमबीए कर लिया तो आपको एग्रीकल्चर बिजनेस या फिर मैं कहूँ कि बिज़नेस रिलेटेड जो कंपनीज़ होती है जो कि एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स बनाती है, जैसे कि फर्टिलाइज़र्स हो गए और पेस्टिसाइड्स हो गए, इंसेक्टिसाइड्स हो गए, तो ये सब जो कंपनीज़ होती है ये सब ढूंढती रहती है कि bsc agriculture के ग्रेजुएट्स कहाँ पे हैं और उनको जॉब देने के लिए बहुत ही ज़्यादा आतुर रहती है। तो आपका बहुत ज़्यादा scope है ऐसी कंपनीज़ में जहाँ पर कि इस तरह के इंसेक्टिसाइड फर्टिलाइज़र्स बन रहे हैं, तो आपका बहुत अच्छा scope होगा अगर आप एमबीए कर लेते हैं bsc agriculture के बाद। और अगर आपने टॉप कॉलेज से अगर एमबीए कर लिया तो फिर आपको कभी भी पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपने एक बार कैट एग्ज़ाम क्लियर करके जो कि bsc agriculture के बाद होता है। तो अगर आपने वो कर लिया तो आपका बिल्कुल बहुत अच्छा करियर मैं गारंटी कर सकता हूँ। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ बी फार्मा के लिए, तो बी फार्मा में भी सेम अपॉर्चुनिटीज़ हैं। बी फार्मा में आप क्या कर सकते हैं कि आप एम फार्मा करके किसी भी बड़ी से बड़ी लैब में आप जाके रिसर्चर बन सकते हैं। रिसर्चर बनने के लिए एग्ज़ाम्स होती है और जैसे ए आर एस एग्ज़ाम होती है, एग्रीकल्चर रिसर्च साइंटिस्ट एग्ज़ाम होती है, तो ऐसे रिसर्च रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए हमेशा खुली रहती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपका इंटरेस्ट है, कभी आपने दवाइयों को उठा के देखा हो, दवाइयों की तरफ आपने कभी ध्यान दिया हो, कभी आपको लगा हो कि, कि मैं इसके बारे में जानूं, तो आप बिल्कुल बी फार्मा करें। और अगर आपको कभी खेती बाड़ी के बारे में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट हो, या फिर कभी आपने सोचा हो कि किस तरह से जो है ये खेती कैसे होती है, पानी कैसे जो है डालते हैं, हार्वेस्टिंग कैसे होती है, ये सब जो टेक्निकल चीज़ें कभी आपके दिमाग में आई हो या फिर आपने बचपन से वही चीज़ें करी हो, तो बिल्कुल आपको एग्रीकल्चर सेक्टर में जाना चाहिए। मैं आशा करता हूँ आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिली होगी। और इन दोनों ही कोर्सेज से रिलेटेड मैं जो है एग्ज़ाम्स आपको बताऊंगा, एग्ज़ाम्स कौन-कौन सी होती है, तो वो सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, जिसमें मैं बी फार्मा और bsc agriculture की सारी एग्ज़ाम्स डिस्कस करूंगा आपके साथ। तो जुड़े रहिए इस चैनल के साथ ताकि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you very much.